ओम सिरी गनेशाय नमा दोस्तू एश्ट्रो समाधान यूट्योब चैनल में आपका हारदिक स्वागत हैं मेश रासी वालू हो जाओ तैयार तो कि अब देवो के देव महादेव स्वैम भगवान भोलेनाथ शिव संकर ओडर डानी की किरपासि 12 जून से 18 जून याने किन 7 दि आपको बता देए भगवान भोलेनाथ के किरपासि इन 7 दिनों में शिव योग बन गया है और अमरसिद्धी योग बन गया है जिसमें कि आपको इन 7 दिनों में 5 बड़ी खुसकबरी हलहार में मिलकर रहने वाली हैं 5 बड़ी गुड नियूज आपको मिलेगी कोई भी नही ही रोक सकते इन 5 बड़ी गुड नियूजों को मिलने से आपको 12 जून से 18 जून याने कि इन 7 दिनों में तो दोस्तों कौन कौन सी 5 बड़ी खुसकबरिया हैं जो कि आपको भगवान भोलेनाथ के किरपासि इन 7 दिनों में मिलने वाली हैं इस वीडियो में आपको उनी 5 ब बड़ी खुसकबरियां कौन कौन ची हैं इसलिए आप लोग हमारे साथ इस वीडियो में अंत तक गवश बने रहें और अंत तक इस वीडियो को आप पूरा देखें बिलकुल भी इस वीडियो को आप मिशना करें क्योंकि यह वीडियो आपकी राश्य वालों के लिए देखें जा दोस्तों वीडियो का अगर शुरू करें सबसे पहला आपसे रिक्वेस्ट करते हैं भगवान भूलेनात के सच्च वक्त इस वीडियो को एक लाइक अभी करें और कमेंट स्वोक्स में जै भूलेनात अवश्य लिखें जिससे भगवान भूलेनात का हो सके तो चले दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा भगवान भूलेनात के असिरवाश से आपकी राशी वालों के लिए 12 जून से 18 जून याने किन 7 दिनों का यह हैं महत्पपोन समय दोस्तों यह समय आर्थिक पक्ष पहले से अधिक शक्षम और मजबूत इस्तिती में रहेगा कुछ समय से चल रही चिंताओं से अब आपको राहत मिलेगी परिवार के लोगों की हर छोटी मोटी जरूरते पूरी करने में आपको आनन्द आएगा अचानक ही किसी पुराने मित्र या परिचित से मुलकात खुसी आपको प्रदान करेगी दोस्तों साते साथ यह समय भग्य उन्नती के सुब अफसर बन रहे हैं जो काम पिछले काफी समय से रुका हुआ या फिर अठका हुआ था उसके अब पूरा होने का समय आ गया है कुछ विरोधी हावी होंगे परंतु आपका आहित नहीं कर पाएंगे दोस्तों यह समय विध्यार्तियों की पिर्तियोगी परिक्षाओं का परिणाम उनके पक्ष में आएगा आवश्यक्ता है तो सिर्फ पहले से जादा मेहनत करने की किसी रिष्टेदार या मित्र द्वारा कोई महत्पपूर्ण सूचना भी आपको मिल सकती है जो आपके लिए लाबदायक साबित होगी दोस्तों साथ साथ यह समय बच्चों की पढ़ाई में करियर से सम्मंदित समस्याओं का समाधान मिलने से सुकून और राहत मिलेगी बड़े बुजर्गों के आशिरवाद वे किरपा से घर में खुस नुमा वाता वरन रहेगा आप अपनी किसी कमजोरी पर विजय पाने के लिए भी करत्न सील रहेंगे दोस्तों साथ साथ पिछले काफी समय से जो काम आपके रुके हुए या फिर अटके हुए थे वे अब आपके अल्प पिर्यास से ही पूरे होनी की संभवना है किसी रिष्टेदार से संबंदित कोई समचा सुनने को आपको मिल सकता है भाईयों से बटवारे संबंदित विवाद का निप्टारा आपसे सहमती वे किसी की माद्यमता से आसानी से हल हो जाएगा राजनितिक तता महत्पपून लोगों से लाबदायक आपके संपर्क बनेंगे आप अपनी बुद्धिमता वे होस्यारी से अधिकतर काम निप्टाने में यह समय सक्षम रहेंगे दोस्तो साति सात यह समय कुछ लोग आपकी आलोचना वे निंदा कर सकते हैं ऐसी नकारात्मक प्रवर्ति के लोगों से दूरी आपको बना कर रखने की आवश सकता है खर्चों की अधित्ता रहेगी जिससे आपका बजट भी बिगड़ सकता है भायों के साथ संबंध योगदान रहेगा दोस्तो यह समय आप अपने क्रोध वे आवेश को काबू में रखना आपके लिए आवश्क हैं कई बार जल्दबाजी वे अति उत्सा में बनाया हुआ खेली भी बिगड़ सकता है जिसकी वज़े से परिवारिक शुक्षांती भी प्रभावित हो सकती ह अडियल रविया आपको चिंता में डाल सकता है दोस्तो साथ साथ यह समय आप अपनी भावनाओं पर कंट्रोल रखें क्योंकि कोई आपको भावनात्मक रूप से बेवकूप भी बना सकता है व्यर्थ के कारों में धन खर्च होने के भी योग बन रहे हैं इसलिए अपने खर्चों पर आपको नियंतन रखने की आवशक्ता है भूमी वे वाहन संबंदी रण लेने से पहले आपको किसी की सला आवश्य लेनी चाहिए यह आपके लिए अच्छा रहेगा साथ साथ दोस्तों यह समय वे ध्यार्तियों को अपनी पढ़ाई पर अधिक ध्यान देने क आवशक्ता है साथ ही फिजूल खर्चों में भी आप कटोती करें करोद वे उत्तेजना पर आपको जरूर नियंतन रखने की आवशक्ता है अन्यता किसी के साथ आपके संबंदी भी खराब हो सकते हैं दोस्तों साथ इसाथ अपनी भावुक्ता और उदार्ता जैसी कमजोर पर विजय प्राप्त करना आपके लिए अति आवशक है क्योंकि इसकी वज़े से कुछ लोग आपका फायदा भी उठा लेते हैं सोसल मीडिया और व्यर्थ के मित्रों से आप दूरी बना कर रखें आपके लिए अच्छा रहेगा दोस्तों साथ इसाथ बात अगर आपके लव लाइफ की करें तो यह समय परिवारिक वातावरन शुखद रहेगा प्रेम प्रसंग में पढ़कर अपने केरियर के साथ कोई समझोता आप ना करें दोस्तों साथ इसाथ यह समय पती पतनी के आपसी तालमेल और समाजस में कुछ कमी रह सकती हैं इसलिए कुछ समय पर पती पतनी के मध्यें यदि कोई विवाद चल रहा है तो उसका अब हल निकलेगा तथा घर का वातावरन खुसनुमा हो जाएगा प्रेम प्रसंग में पढ़कर अपने केरियर वे अध्यन के साथ समझोता आप ना करें परिवार में आपसी प्रेम बना रहेगा किसी बच्चे की किलकारी संबंदित सुब सूचना मिलने से परिवार में यह समय खुसनुमा वातावरन रहेगा और परिवार प्रसंग पूर्ण रहेगा दोस्तो बात अगर आपके वेवसाय और केरियर की करें तो यह समय वेपार वे कामकाज में कुछ थोसवे महतपपूर्ण आप निरने लेंगे जो कि आपके लिए बहुत अधिक फाइदेबंद साबित होंगे आर्थिक इस्तितियां पहले से अधिक मजबूत होंगे नौकरी में किसी प्रकार की गलती होने से अधिकारियों के शमक्ष जबाब देही आपको करनी पड़ सकती है दोस्तो साथी साथ कारोबार में कड़ी मेहनत और परिश्रम की आपको आवशकता है कार्य विस्तार संबंदी योजनाएं कार्य रूप में पढ़नित होंगी एक बार उस योजना का उन्हें परिक्षण आप जरूर करें नोकरी में हलकी फुलकी परिशानी आएंगी परन्तु आप अपनी बुद्धी मता वे विवेक से सभी परिशानियों का हल बहुती सांति पूर्ण धंग से निकाल लेंगे साति सात कार्य छित्र में विस्तार के लिए कुछ योजनाओं पर विचार होगा यह समय मार्केटिंग संबंदी कारों पर अधिक आपको ध्यान देने की आवश्यक्ता है इसी बड़े अधिकारी या राजनितिग से आपकी मुलाकात बहुत फायदेबंद साबित होगी नोकरी पेसा लोगों की दिनचरिया बहुत अधिक व्यस्त रहेगी दोस्तो साथ-साथ यह समय व्यपार में विस्तार संबंदी जो योजना पिछले काफी समय से चल रही थी उसके क्रिया निवन्त करने का समय आ गया है सेल टेक्स, जी अश्टी आदी से जुड़े काम आप जल्द ही पूरा कर लेंगे तो आपके लिए अच्छा रहेगा पूरी गंभीरता और संजिदगी से आप अंजाम दें अन्य था आपका ओडर भी कैंसिल हो सकता है और पैसे भी फस सकते हैं सरकारी नोकरी में किसी प्रकार की उल्जने उत्पन हो सकती है इसलिए व्यर्थ किसी के काम में हस्त छेप आप ना करें दोस्तो साति सात व्यपार में कोई भी नया निवेश करने से पहले उसकी अच्छी तरह से जाँच परताल आप अवश्य करें किसी की चिकनी चुपडी बातों में आकर आप अपना अहित कर बैठेंगे नोकरी में छोटी मोटी समस्याइं आ सकती हैं परंतु बॉस और वरिष्ट अधिकारियों का सयोग आपको तनाव मुक्त रखेगा दोस्तो नोकरी पेशा लोगों के लिए यह समय मिला जुला रहने वाला है दोस्तो बात अगर आपके स्वास्थ की करें तो यह समय शाररिक कमजोरी तथा हड़्डियों में दर्द जैसी समस्याइं रह सकती हैं वर्तमान महौल से अपना आपको बचाव रखने की आवश्चकता है स्वास्था आपका ठीक रहेगा परन्तु खान पान तता दिन्चरिया को विवस्थित रखना आपके लिए अति आवश्चक है साथ साथ वायू विकार वे पेट से संबंदित दिक्कतें रह सकती हैं जादा गरिष्ट और तेलिये भूजन खाने से आप परेज करें किसी भी प्रकार की बुरी आदत वे बुरी संगती से आप दूर रहें इसी वज़े से आपका इम्यून सिस्टम भी कमजूर हो सकता है दोस्तों अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप नियमित योग और प्रणयाम का सहरा ले जो आपके स्वास्त के लिए बहुती अच्छा रहेगा